हाय गाइस, मेरा नाम प्रतीक। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हम वाईफाई की स्पीड को कैसे बूस्टअप कर सकते हैं। मतलब अगर आपके वाईफाई की स्पीड अराउंड 70 एमबीपीएस है तो इसको थोड़ा 75, 80 या 85 कैसे कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। पहला स्टेप क्या है, हम टेम्परेरी फाइल्स जितनी भी है ना उन सबको डिलीट करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे टेम्प एंटर। हाँ भाई, ये टेम्परेरी फाइल्स हैं। कंट्रोल ए से मैंने सारी सारी फाइल सेलेक्ट कर ली, शिफ्ट डिलीट किया और इंटर, परमानेंटली डिलीट। इसको हम स्किप कर देंगे, ठीक है, स्किप। हाँ, इसके बाद फिर से कंटिन्यू, ये वाली फाइल्स डिलीट करेंगे, इसको हम स्किप कर देंगे दोबारा से। एंड द लास्ट वन, ये भी टेम्परेरी फोल्डर है। इससे आपकी कोई पर्सनल डेटा वगैरह को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो कोई डरने की बात नहीं है, ठीक है। तो ये सारी डिलीट हो चुकी हैं। अब हमारे सेकंड स्टेप है, हम विंडोज़ अपडेट को ऑफ करेंगे। तो वो कैसे करते हैं मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे लिखेंगे सर्विसेज, इसको ओपन करेंगे, ठीक है, ओपन हो गया। अब ये अल्फ़ाबेटिकली अरेंज्ड हैं सारे के सारे, तो हम यहाँ पे डब्लू रखेंगे और ये आ जाएगा। हम्म, यहाँ पे भी देखना है विंडोज़ अपडेट, ये रहा। इसको राइट क्लिक करके पहले तो स्टॉप कर देंगे यहाँ से। हम्म, फिर प्रॉपर्टीज़ में जाके इसको हम डिसेबल कर देंगे, अप्लाई, स्टॉप, ओके, ठीक है। अब ये भी हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, हम सीएमडी खोलेंगे। सीएमडी यहाँ पे लिखेंगे हम IP config space slash flush DNS enter. इससे क्या होगा, जितनी भी डीएनएस की कैशे फाइल्स होंगी ना वो सारी रिमूव हो जाएगी। तो अब इसके बाद आपके वाईफाई की स्पीड काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, आप खुद देख पाएंगे डिफरेंस। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, और, और ऐसी वीडियोस देखने के लिए please subscribe to my channel. Thank you.